क्लास 10th के जितने भी मेरे प्यारे विद्यार्थी 2023 बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आज का यह वीडियो आप सभी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि 16 फरवरी, जी हां 16 फरवरी को आपका हिंदी विषय का पेपर है। जैसा कि यूपी बोर्ड के द्वारा जारी परीक्षा कार्यक्रम के अनुसार 16 फरवरी को हिंदी विषय का पेपर है और हिंदी विषय के पेपर में आपको omr sheet kaise भरनी है और अपनी परीक्षा copy kaise लिखनी है, आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं। क्योंकि यहां पर आप देख सकते हो कि इस बार 2023 में आप omr sheet इस तरीके की देखेंगे। 16 फरवरी को प्रत्येक विषय में आपको omr sheet fill करना होगा। जैसा कि यहां पर आप देख पा रहे हैं, यह omr sheet जिसे यूपी बोर्ड ने अभी हाल ही में जारी किया है और सेम इसी तरह की आपकी omr sheet होगी जो आपको 16 फरवरी को मिलेगी और जब जब आपका पेपर होगा उस दिन आपको इसी तरह की की omr sheet मिलेगी। और इसके पहले मैंने आप सभी को कुछ इस तरीके की omr sheet दिखाई थी, भरने का तरीका भी बताया था और आपने कई चैनल्स में भी देखा होगा, अन्य टीचर्स ने भी आपको बताया होगा। लेकिन अब क्या हुआ है कि अब 2023 में जो 16 फरवरी को आपका हिंदी विषय का पेपर होगा, अब omr sheet जो है थोड़ी सी चेंज हो गई है। तो चलिए मैं आपको बता दूं कैसे आपको इसको फिल करना है और क्या आपको जरूरी निर्देशों का पालन करना है। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं निर्देश क्या हैं। ओएमआर उत्तर पत्रक में सही उत्तर अंकित करने के लिए निर्देश। सबसे पहला निर्देश क्या है, केवल काले या नीले बाल पॉइंट पेन से सही गोले को गहरे निशान से भरिए। केवल आपको काले ही पेन का प्रयोग करना है और पेन कैसा होना चाहिए, पेन होना चाहिए बाल पॉइंट पेन होना चाहिए आपके पास, जेल पेन से आपको गोला नहीं भरना है। अगला है प्रत्येक प्रश्न का उत्तर उत्तर पत्रक में दिए गए क्रमांक के सामने संबंधित गोले में निशान लगाकर दीजिए। हर प्रश्न के चार विकल्प हैं, हर प्रश्न के चार विकल्प होंगे। जैसा कि यहां पर आप देख पा रहे हैं modelpaper है, यह यूपी बोर्ड के द्वारा ही जारी किया गया। और यहां पर पहला प्रश्न है, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं। चार विकल्प दिए हैं, जो भी सही है उसी के अनुसार आपको omr sheet में गोला काला करना है। और अगला निर्देश है यहां पर ओएमआर पर सभी प्रविष्टियां सावधानी पूर्वक भरें। जब omr sheet आपको मिले इस तरीके की, तो इस पर जो भी प्रविष्टियां आपको फिल करनी है आपको सावधानी पूर्वक भरनी है, क्योंकि उसे आपको ना तो क्या करना है, कटिंग करना है और ना ही उसमें किसी भी तरह की ओवर राइटिंग करना है। जैसे मान लीजिए यहां पर आपने यहां पर जो भरा हुआ है यहाँ पर जिला कोड नाम, तो यहाँ पर आपको जिला और जिले का कोड भरना होगा, या हो सकता है भरा हुआ हो। और यहाँ पर आपको अनुक्रमांक तो भरना ही होगा क्योंकि अनुक्रमांक भरा हुआ नहीं होगा। तो यहाँ पर जब आप इस चीज को फिल करेंगे, भरेंगे, तो किसी भी तरह की आपको ओवर राइटिंग नहीं करनी है, ना ही यहाँ पर काट पीट करना है, क्योंकि आगे निर्देश दिया गया है कि ओएमआर पर व्हाइटनर का प्रयोग ना करें तथा उसे खुरचे नहीं, अन्यथा उत्तर का मूल्यांकन नहीं होगा। गलती से भी यदि आपसे गलत हो जाता है तो आपको व्हाइटनर का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है और ना ही उसे खुरचना है, अन्यथा उत्तर का मूल्यांकन नहीं होगा। मान लीजिए ए वाला ऑप्शन सही था और आपने गलती से बी वाला ऑप्शन काला कर दिया है, तो आपको उसको क्या करना है, ना ही इसमें व्हाइटनर लगाना है और ना ही इसे खुरचना है। आगे यहां पर पांचवा निर्देश है, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर केवल एक ही पूरे गोले में गहरा तथा पूरा निशान लगाकर दीजिए, जैसा प्रश्न नंबर एक में दर्शाया गया है। यहां पर आप देख पा रहे हैं, यहां पर प्रश्न संख्या एक के अंतर्गत बताया गया है गोला भरने का सही तरीका। यहां पर दिया गया है इस तरीके से, तो ये गलत है। यहां से इस तरीके से टिक लगाया, यह भी गलत है। यहां से किनारे किनारे भरा है, यह भी गलत है। और यहां पर आप देख पा रहे हैं सही तरीका क्या है, गोले को अच्छी तरीके से काला करना है। और यहां पर आप देख पा रहे हैं अगला निर्देश क्या दिया गया है कि उत्तर के लिए, यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, उत्तर के लिए दिए गए सही गोले में निशान लगाएं, उत्तर पत्रक पर अन्य कहीं कोई निशान ना लगाएं। जो भी आप मान लीजिए पहले प्रश्न का आप यहां पर स्पष्ट रूप से समझ सकते हो, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं, तो यहां पर राइट आंसर क्या है, दूसरा वाला है द्विवेदी युग। तो यहां पर आपको करना क्या है, पहले प्रश्न का उत्तर दूसरा विकल्प सही है, यानी एक का बी वाला, तो बी वाले गोले को मैंने अच्छी तरह से काला कर दिया। इसी तरह से आपको भी करना है, जो भी आंसर सही होगा यानी जो भी विकल्प सही होगा उसी के अनुसार आपको ओएमआर शीट में गोले काले करने हैं, जैसा कि आप प्री बोर्ड परीक्षा में कर ही रहे होंगे। अब इसी तरह से आपको बोर्ड परीक्षा में भी करना है। अगला निर्देश यहां पर, और आपको यहां पर मान लीजिए पहले का दूसरा सही है, दूसरा काला कर दिया, अब आपको तीसरे या चौथे या पहले में किसी भी तरह का निशान नहीं लगाना है, यही कह रहा है। अगला है यहां पर प्रश्न पत्र मार्का सीरीज के अंतर्गत प्रश्न पत्र ऊपर अंकित प्रश्न पत्र संख्या के साथ ब्रैकेट में अंकित उसका मार्का या सीरीज जो अंग्रेजी के दो बड़े अक्षरों में ए बी डब्ल्यू वी या डब्ल्यू एक्स या वी जेड आदि की भांति अंकित होगा, उसे पूर्ण शुद्धता के साथ इस ओएमआर उत्तर पत्रक पर यथास्थान अंकित करना होगा तथा उससे संबंधित गोलों को भरना होगा। तो मार्का सीरीज क्या है, यहां पर आप देख सकते हो 2022 का यह पेपर है और यहां पर यह जो है ए जी, ये जो है यही है मार्का सीरीज और इसे आपको कहां पर भरना है, यहां पर पहला अक्षर, यहां पर आप ध्यान दीजिएगा पहला अक्षर क्या है, ए है, पहला अक्षर ए है, तो यहां पर आपको पहला अक्षर ए इस तरीके से भर देना है। जो भी अक्षर होगा आपको वही भरना है, कैपिटल में ही भरना है। और इसी के अनुसार यहां पर आप देख पा रहे हैं ए है तो ए वाले गोले को अच्छे से काला कर देना है, आपसे बाहर पेन नहीं चलना चाहिए। और दूसरा अक्षर क्या है, जी है, यहां पर इस पेपर में आप देख पा रहे हैं जी है, तो जो भी होगा यहां पर मार्का सीरीज वही आपको यहां पर भरना होगा अच्छे से और उसी के अनुसार यहां पर गोला भी काला करना होगा। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं जी कहां पर है, यहां पर सबसे नीचे जी दिया गया है, तो यहां पर इस तरीके से मैंने काला कर दिया। तो इस चीज का भी आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। फिर इसके बाद अगला यहां पर दिया गया है, कक्ष निरीक्षक का यह दायित्व होगा कि वह अपने सम्मुख ही प्रश्न पत्र का मार्का सीरीज तथा चित्रकला संगीत वादन विषय में प्रश्न पत्र का भाग एक अथवा भाग दो अंकित कराएं, जिसे परीक्षार्थी द्वारा हल किया गया है। कतिपय प्रश्न पत्रों में उसके मार्का सीरीज का उल्लेख नहीं है, अतएव इस प्रकार के प्रश्न पत्रों के संबंध में ओएमआर उत्तर पत्रक पर प्रश्न पत्र मार्का सीरीज में कुछ भी अंकित नहीं करना है। जिसमें मार्का सीरीज नहीं होगा उसमें आपको कुछ भी अंकित नहीं करना है। और चित्रकला के संबंध में चित्रकला वाला जब पेपर होगा तब आपको, यदि आप आलेखन वाले प्रश्नों का उत्तर देंगे तो यहां पर एक वाले को गोला काला करेंगे। यदि आप प्रावैधिक विषय वाले प्रश्नों का आंसर देंगे जो 20 बहुविकल्पी आएंगे तो यहां पर आपको दो वाले गोले को काला करना होगा। मैं आपको बता दूंगा स्पष्ट रूप से। तो यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, जिला, जिले का कोड जो भी होगा और जिला जो भी होगा, हो सकता है या छपा हुआ आए, केंद्र कोड, केंद्र का कोड हो सकता है छपा हो, लेकिन अनुक्रमांक आपको यहां पर भरना ही होगा। और विषय का कोड 901 हिंदी और यहां पर प्रश्न पत्र संख्या 801 ही रहेगा। इस चीज को आपको अच्छे से भर लेना है। और इसके बाद यहां पर आप देखेंगे परीक्षार्थी के हस्ताक्षर, यहां पर आपको अपने हस्ताक्षर करने हैं। इस कॉलम में आपको अपने हस्ताक्षर कर देने हैं जैसे आप करते हो। और इसके बाद केंद्र व्यवस्थापक की मोहर, यहां पर केंद्र व्यवस्थापक की मोहर होगी, यहां आपको कुछ भी नहीं करना। यहां कक्ष निरीक्षक के हस्ताक्षर होंगे। फिर इसके बाद यहां पर आप देख पा रहे हैं, मुझे लग रहा है यह कटिंग आपको भरना पड़ेगा क्योंकि यहां भी सेम वैसा ही है जैसा जैसा यहां पर बताया जाए। प्रश्न पत्र मार्का सीरीज यहां पर आपको फिल करना होगा।
चित्रकला विषय है तो इस तरीके के चिन्ह आपको लगाने होंगे ऐसे ही, और यहाँ भी आपको भरना होगा, यहाँ भी आपको अपने सिग्नेचर करने होंगे कुछ इस तरीके से, और यहाँ कक्ष निरीक्षक के हस्ताक्षर तथा यहाँ पर आपको उत्तर फिल करना होगा। तो ये चीज आपको इस बार करनी है, यानी 16 February को अब ऐसी ही omr sheet आपको मिलेगी और इसी तरह से आपको फिल करना है। इसके बाद जो वर्णनात्मक प्रश्नों का आंसर आप देंगे उसमें जो आपको copy मिलेगी बोर्ड परीक्षा की, तो उसके लिए मैं यहां पर आपके लिए लेकर के आया हूं नमूना बोर्ड परीक्षा की copy का। यहां पर आप देख पा रहे हैं परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका के किसी भाग में अपना नाम ना लिखें। अपना नाम आपको कहीं पर भी नहीं लिखना है। उत्तर पुस्तिका पर आपको अपना नाम कहीं पर भी नहीं लिखना है। और परीक्षार्थी सभी प्रविष्टियां शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से स्वयं भरें और सभी प्रविष्टियों को आपको शुद्ध रूप से और स्पष्ट रूप से अच्छे से भरनी है, यानी आपको काट पीट कहीं भी नहीं करनी है। फिर इसके बाद है परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में, तो अंकों में आपको अनुक्रमांक डालना है। मान लीजिए उदाहरण के लिए आपका अनुक्रमांक है, रोल नंबर है यहां पर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ और जीरो। मान लीजिए उदाहरण के लिए जो भी आपका रोल नंबर होगा, अनुक्रमांक होगा, वही यहां पर आप अंकों में भरेंगे। इसके बाद यहां पर लिखा है परीक्षार्थी का अनुक्रमांक शब्दों में, तो शब्दों में आपको कैसे फिल करना है। शब्दों में जैसे यहां पर एक है तो एक लिखा जाएगा इस तरीके से, और इसके बाद क्या है, दो है तो दो लिखेंगे इस तरीके से। फिर यहां पर तीन है, तीन लिखा जाएगा, और इसके बाद चार है तो चार लिखा जाएगा। इसके बाद यहां पर है पांच, तो यहां पर आपको लिखना होगा पांच, इस तरीके से आपको लिखना है, आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद है छह, तो यहां पर आपको छह लिखना होगा। इसके बाद है सात, सात यहां पर आपको लिखना होगा। तो जो भी यहां पर अंक होंगे उन्हीं को आपको हिंदी में लिखना है। यहां पर आप देख पा रहे हैं आठ है अगला, तो यहां पर आठ मैंने लिख दिया। इसके बाद है नौ, तो यहां पर नौ लिख दिया। और इसके बाद क्या है, यहां पर है शून्य, तो यहां पर आप लिखेंगे क्या, शून्य लिख देंगे। तो जो भी आपका रोल नंबर होगा उसी के अनुसार आपको शब्दों में लिखना है। इसके बाद यहां पर विषय एवं प्रश्न पत्र तथा संकेतांक, तो विषय, पहली विषय कौन सी होगी, पहले जो आपका पेपर होगा 16 February को, वह होगा हिंदी विषय का, तो यहां पर आप हिंदी लिख सकते हैं इस तरीके से। इसके बाद यहां पर प्रश्न पत्र, तो यहां पर आपको केवल प्रश्न पत्र, क्योंकि एक ही पेपर होगा, केवल प्रश्न पत्र यहां पर आप लिख सकते हैं, केवल प्रश्न पत्र इस तरीके से। और इसके बाद यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, आपको यहां पर क्या करना है, अगला जो कॉलम है यहां पर प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक, तो जो पेपर होगा कुछ इस तरीके का होगा और उस पर जो यहां पर अंकित संकेतांक दिया होगा इस साइड में, इसी को आपको इस कॉलम में, यानी ये जो बॉक्स टाइप का बना होगा इसमें आपको फिल करना है। जैसा अंकित होगा पेपर में संकेतांक, सेम वही यहाँ पर आपको भर देना है। इस तरह का ब्रैकेट भी बना देना है क्योंकि बना हुआ है, इस तरीके से आपको भर देना है अच्छे से। फिर परीक्षा का दिन, तो परीक्षा का दिन आपको पता ही है, पिछली बार 2022 में भी बृहस्पतिवार को पेपर हुआ था, स्टार्ट हुए थे, और इस बार भी बृहस्पतिवार को ही बोर्ड परीक्षाएं स्टार्ट हो रही हैं। तो आप सभी यहां पर बृहस्पतिवार फिल कर देंगे। परीक्षा की तिथि एवं पाली, तो परीक्षा की तिथि क्या है, 16 फरवरी है, तो यहां पर आपको इस तरीके से 16 फरवरी 2023 इस तरीके से भरना है। पाली, प्रथम पाली में आपके सभी पेपर होंगे, तो यहां पर आप भरेंगे प्रथम पाली, यहां पर आप ध्यान दीजिएगा प्रथम पाली। फिर परीक्षा केंद्र का नाम आपको भरना है, तो परीक्षा केंद्र का नाम क्या होता है, जहां आप बोर्ड एग्जाम दे रहे होंगे जिस भी विद्यालय में, उसका नाम यहां पर आपको भरना है। तो जहां आप पेपर दे रहे होंगे उसी का आपको यहां पर नाम भरना है। उदाहरण के लिए मैं यहां पर लिख दे रहा हूं Subhash Study Center. तो आप जिस भी स्कूल में अपना बोर्ड एग्जाम दे रहे होंगे उसी का यहां पर आपको नाम भरना है। तो ये सब हो गई इस चीज की जानकारी, कैसे आपको omr sheet fill करनी है, कैसे आपको अपनी बोर्ड परीक्षा की कॉपी फिल करनी है। अब बात आती है कि ओएमआर शीट में किस तरीके से आपको आंसर फिल करना है। चलिए मैं आपको एक एक प्रश्नों के माध्यम से, यानी ये जो modelpaper है यहाँ पर मेरे पास यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया, इसके द्वारा मैं आपको क्रमशः बता दूं कैसे आपको इन प्रश्नों का आंसर ओएमआर शीट में फिल करना है। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं पहला प्रश्न है बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं। दूसरा वाला जो ऑप्शन है यह सही है, और मैंने यहां पर आप देख पा रहे हैं प्रश्नोत्तरों के चारों विकल्पों में से जो सही हो उस गोले को निर्देशानुसार भरा जाए, तो यहां पर दूसरा सही, इसलिए दूसरे को मैंने काला कर दिया है। अगला प्रश्न है चिंतामणि किस विधा की रचना है। सही उत्तर क्या है, निबंध, और पहला विकल्प सही है तो दूसरे का ए वाला मैंने काला कर दिया क्योंकि पहला विकल्प सही है। और आप ध्यान दीजिएगा अच्छे से आपको गोला काला करना है। इसके बाद तीसरा प्रश्न है गबन किसकी रचना है, तो यहां पर उत्तर क्या है, मुंशी प्रेमचंद। कौन सा विकल्प सही है, पहला, तो तीसरे का यहां पर मैंने पहला काला कर दिया है गोला। जो भी विकल्प सही होगा उसी के अनुसार आपको गोले काले करने हैं, आप इस चीज का विशेष ध्यान दीजिएगा। और आप डार्ट पेन से ही गोला काला करेंगे, जेल पेन का आपको प्रयोग नहीं करना है। इसके बाद यहां पर आप देख पा रहे हैं चौथा प्रश्न है शुक्ल युग की समयावधि क्या है, तो यहां पर उत्तर क्या है, दूसरा यानी 1919 से 1938 तक, तो यहां पर चौथे का दूसरा सही है, तो यहां पर चौथे का बी वाला गोला मैंने काला किया है क्योंकि बी वाला सही है। यहां पर अगला प्रश्न है पांचवा, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? तो मेरे प्यारे बच्चों, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? आत्मकथा, यानी दूसरा सही है, तो पांचवे का भी बी वाला गोला काला कर दिया जाएगा क्योंकि दूसरा विकल्प क्या है? सही है। और इसके बाद छठा प्रश्न है, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? द्विवेदी युग की रचना है, पहला विकल्प सही है, तो यहां पर छठे का ए वाला गोला काला कर दिया जाएगा क्योंकि पहला विकल्प क्या है? सही है। इसके बाद यहां पर अगला देख पा रहे हैं सातवां, मधुशाला किसकी रचना है? तो यहां पर तीसरा सही है, हरिवंश राय बच्चन, तो यहां पर तीसरा सही है, इसलिए सी वाले गोले को काला कर दिया मैंने क्योंकि सातवें वाले प्रश्न का आंसर क्या है? तीसरा वाला विकल्प जो है सही है। इसके बाद यहां पर आठवां है मेरे प्यारे बच्चों, भारत भारती किसकी रचना है? तो यहां पर दूसरा विकल्प सही है, मैथिली शरण गुप्त, तो आठ का यहां पर कौन सा? दूसरा यानी बी वाला गोला काला कर दिया है मैंने। और इसके बाद यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, अगला है प्रश्न संख्या नौ, आधुनिक काल कब से माना जाता है? तो सन 1843 से अब तक, यानी नौ का पहला सही है, तो नौ का यहां पर पहला यानी ए वाला गोला काला कर दूंगा। और इसके बाद है प्रश्न संख्या दस, मतिराम किस युग के कवि हैं? यहां पर उत्तर क्या होगा? रीतिकाल, यानी दसवें प्रश्न का आंसर कौन सा सही है? चौथा सही है, तो यहां पर दस का कौन सा गोला काला किया जाएगा? डी, यानी चौथा विकल्प सही है। इसके बाद यहां पर प्रश्न संख्या 11 कह रहा है हास्य रस का स्थायी भाव क्या है? तो यहां पर हास है, यानी तीसरा विकल्प सही है, तो 11 का सी वाला विकल्प सही है, इसलिए सी वाले गोले को काला कर दिया जाएगा। और इसके बाद यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, अगला है सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नील मणिशैल पर आतप पर्यो प्रभात। तो यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, इसमें से कौन सा विकल्प सही है? उत्प्रेक्षा अलंकार, क्योंकि यहां पर दूसरा विकल्प सही है, तो 12 का बी वाला गोला काला कर दिया जाएगा क्योंकि दूसरा सही है। इसके बाद है तेरहवां प्रश्न, रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? तो यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, तीसरा विकल्प सही है चार, तो यहां पर तेरह का तीसरा यानी सी वाला गोला काला कर दिया जाएगा। अगला प्रश्न है आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? तो यहाँ पर चौथा विकल्प सही है, तो यहाँ पर चौदह नंबर का चौथा यानी यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा डी वाला गोला काला कर दिया है मैंने। और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे प्रश्न संख्या पंद्रह, प्रत्यय के कितने भेद हैं? तो यहाँ पर दो हैं, तो पंद्रह का ए वाला विकल्प सही है, आप ध्यान दीजिएगा, इसलिए ए वाले गोले को मैंने काला किया है। और इसके बाद सोलहवां प्रश्न है पीतांबर में कौन सा समास है? तो यहाँ पर बहुव्रीहि है, और विकल्प कौन सा सही है? तीसरा, तो सोलह का सी वाला गोला यहां पर काला कर दिया है मैंने क्योंकि यहां पर सी सही है।
और आप इस चीज का ध्यान रखिएगा, जो भी विकल्प सही होगा उसी को आपको गोला काला करना है। और आपने एक बार जो गोला काला कर दिया दोबारा आप उसे मिटा नहीं सकते, ना ही इसे काट सकते हैं, ना व्हाइटनर लगा सकते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह है, आंसू का तत्सम रूप क्या है? अश्रु है, पहला विकल्प सही है, तो यहां पर सत्रह का ए वाला गोला काला कर दिया है मैंने, क्योंकि पहला विकल्प सही है। इसके बाद यहां पर ध्यान दीजिएगा आप सभी, अठारहवां प्रश्न है, यण संधि का सूत्र है, तो यहां पर है तीसरा विकल्प यानी अठारह का तीसरा सही है, तो यहां पर सी वाला गोला काला कर दिया है क्योंकि यहां पर तीसरा विकल्प क्या है, सही है। उन्नीसवां प्रश्न है, फलस्य शब्द का वचन एवं विभक्ति क्या है? तो यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, पहला विकल्प सही है, तो यहां पर पहला यानी उन्नीस का ए वाला काला कर दिया है गोला, आप सभी ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, अपठत धातु का वचन एवं पुरुष क्या है? बीसवां प्रश्न, विकल्प सही है यहां पर दूसरा, तो बीसवां का दूसरा यानी इस तरीके से बीसवें का दूसरा मैंने काला कर दिया। तो आप ध्यान में रखेंगे जो भी प्रश्न होगा और उस प्रश्न का केवल और केवल एक ऑप्शन ही आपको सही करना है, यानी आप ये नहीं कर सकते कि आपने ए वाले गोले को काला किया, बी वाले को भी कर दिया, ऐसा गलत माना जाएगा और व्हाइटनर का प्रयोग आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अब इसके बाद यहां पर जो वर्णनात्मक प्रश्न है, यहां पर खंड बा, तो यहां से आपको आंसर कैसे लिखना है। सबसे पहले आप यहां पर क्या हेडिंग डालेंगे, खंड बा, इस तरीके से आपको हेडिंग डाल देना है। खंड बा जो आपको कॉपी मिलेगी जिस पर आपको आंसर फिल करना है, और इसके बाद आपको यहां पर इसे अंडरलाइन भी कर देना है। इस तरीके से आप अच्छे से अंडरलाइन कर दीजिएगा। इसके बाद यहां पर आप देख पा रहे हैं, यहां पर पहला प्रश्न है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहाँ पर गद्यांश है, पहला गद्यांश है, यह कोई बात नहीं कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पहला प्रश्न है, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, कैसे आपको लिखना है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, जिस भी गद्यांश का आप संदर्भ लिखेंगे या गद्यांश आधारित प्रश्नों का आंसर देंगे, उस गद्यांश को संकेत के रूप में आप जरूर लिख लीजिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, ये आपको काट पीट नहीं करनी है। यहां पर आप हेडिंग डाल देंगे प्रश्नोत्तर संख्या। आप ध्यान दीजिएगा, प्रश्नोत्तर संख्या आपको अच्छे से हेडिंग डालनी है, जितना अच्छा आप राइटिंग बना पाए उतना ही बढ़िया रहेगा। प्रश्नोत्तर संख्या एक इस तरीके से डालेंगे और इसे भी आपको स्केल से अच्छे से अंडरलाइन भी कर देना है, इस चीज का आपको विशेष ध्यान रहे। फिर इसके बाद आपको संकेत हेडिंग डालना है, यहां आप नहीं डालेंगे। इसके बाद आपको संकेत हेडिंग डाल देना है संकेत के रूप में। इससे क्या होगा, एग्जामिनर जब कॉपी आपकी चेक करेंगे तो उन्हें आसानी होगी पहचानने में कि आपने किस गद्यांश या पद्यांश का जो है संबंधित प्रश्नों का उत्तर दिया है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, पहला है यहाँ पर गद्यांश यह कोई, तो संकेत के रूप में यहाँ पर इस तरीके से आप लिख सकते हैं यह कोई, और इसके बाद है बात नहीं है, बात नहीं है, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। लास्ट के शब्दों को आप लिख दीजिएगा, जैसे लास्ट में है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं की ओर देखता था, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं देखता था, इस तरीके से मैंने लिख दिया है। आप भी ऐसा ही करिएगा, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, पहला जो है प्रश्न कह रहा है उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो यहाँ पर पहले ही प्रश्न का आप उत्तर दे रहे हैं, तो यहाँ पर आप इस इस तरीके से यहाँ पर, या आप इस तरीके से इधर भी आप लिख सकते हैं, नंबर एक डाल सकते हैं। और इसके बाद आपको हेडिंग क्या डालनी होगी, संदर्भ। इसके बाद आप हेडिंग क्या डालेंगे, संदर्भ। तो चलिए मैं आपको इस गद्यांश का संदर्भ बताता चलूं, क्या हो जाएगा। जैसा कि यहां पर आप देख पा रहे हैं किस पाठ से लिया गया है, मित्रता पाठ से लिया गया है गद्यांश। कैसे आपको लिखना है बोर्ड परीक्षा में, प्रस्तुत गद्यांश, प्रस्तुत गद्यांश। आप सभी मेरे प्यारे विद्यार्थियों ध्यान दीजिएगा कि आप कैसे संदर्भ लिखेंगे, क्या सावधानियां आपको बरतनी है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, हमारी पाठ्य पुस्तक, आप ध्यान दीजिएगा ऐसे ही आपको लिखना है। और हिंदी, यहाँ पर आपको काले पेन का इस्तेमाल करना है, हिंदी आपको काले पेन से लिखना है, हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी। फिर यहाँ पर क्या करना है, के, फिर इसके बाद आपको लिखना है काले पेन से गद्य खंड, क्योंकि गद्यांश जो होता है गद्य खंड का भाग होता है। गद्य खंड के किस पाठ से, गद्य खंड के मित्रता नामक पाठ से। पाठ का नाम भी आपको काले पेन से ही लिखना है, मित्रता नामक, मित्रता नामक पाठ से, पाठ से अवतरित है या उद्धृत है, आप लिख सकते हो अवतरित है, जिसके लेखक, यहां पर लेखक लिखा जाता है और पद्यांश के संदर्भ में आपको रचयिता लिखना होता है। तो जिसके लेखक कौन है, जिसके लेखक, और लेखक का नाम भी आपको काले पेन से ही लिखना है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। और इसके बाद यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, इतना आपको काले पेन से लिखना है और हैं इतना आपको ऐसे आपको संदर्भ लिखना है कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी आपको काले पेन से लिखना है, कि गद्य खंड भी आपको काले पेन से लिखना है, जिस पाठ का गद्यांश होगा उस पाठ का नाम आपको काले पेन से और लेखक का नाम भी आपको काले पेन से लिखना है। इसके बाद गद्यांश का दूसरा प्रश्न है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो यहां पर आप एक दो लाइन छोड़ने के बाद इस तरीके से आप यहां पर नंबर डाल देंगे और हेडिंग आपको डालना होगा रेखांकित अंश की व्याख्या, रेखांकित अंश की व्याख्या। इस तरीके से आपको हेडिंग डाल देना है और फिर आपको आगे क्रमशः लिखते जाना है कि शुक्ल जी कहते हैं। तो आप सभी मेरे विद्यार्थियों इस video को जरूर शेयर कर दें अपने सभी मित्रों में, और यदि आप कमेंट करोगे तो मैं इस modelpaper को पूरा सॉल्व करके बता दूंगा कि कैसे आपको 2023 यानी 16 February को हिंदी विषय की copy लिखनी है। आप जरूर शेयर करना video को और कमेंट जरूर करना। पढ़ते रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद।